मतदान केंद्रों में पानी, बिजली, सफाई, दिव्यांगजनों के लिए रैंप, सीढ़ी तथा महिला एवं पुरुष के लिए अलग अलग प्रसाधन की व्यवस्था को लेकर निगम आयुक्त ने मतदान केंद्रों का निरीक्षण किया और अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए।
मतदान करने आए मतदाताओं को मतदान करने में कोई परेशानी न हो, इसे लेकर विधानसभा पैंसठ bhilai नगर के रिटर्निंग ऑफिसर एवं आयुक्त रोहित व्यास ने खुर्सीपार गौतम नगर के पंचशील स्कूल के मतदान केंद्रों का निरीक्षण किया। उन्होंने जोन आयुक्त से कहा कि सभी केंद्रों में मतदाताओं के प्रवेश तथा निकासी के लिए दरवाजे की व्यवस्था हो। मतदान केंद्र में प्रकाश की व्यवस्था पर्याप्त होनी चाहिए। उन्होंने दिव्यांग मतदाताओं के लिए तत्काल रैंप बनाने को कहा। निगम आयुक्त रोहित व्यास ने स्कूल में बनाए गए छह मतदान केंद्रों के कमरों का निरीक्षण भी किया, साथ ही आवश्यक दिशा निर्देश दिए। स्कूल प्रांगण की पर्याप्त सफाई करने को कहा और मतदान दल के लिए निस्तारी पानी की व्यवस्था तथा पुरुष एवं महिला दल के लिए शौचालय की वर्तमान व्यवस्था में आवश्यक सुधार करने के निर्देश दिए। कमरों में कक्ष क्रमांक को प्रदर्शित करने तथा मतदान केंद्र क्रमांक दर्शाते हुए सूचक बोर्ड लगाने को कहा। सभी व्यवस्थाओं को एक हफ्ता में पूरा करने के निर्देश दिए। रिटर्निंग ऑफिसर रोहित व्यास ने कहा कि मतदान केंद्रों के 200 मीटर की परिधि में किसी भी प्रकार की प्रचार प्रसार व्यवस्था नहीं होनी चाहिए। इसे लेकर भी अधिकारियों को सुनिश्चित रहने के निर्देश दिए। निरीक्षण के दौरान जोन आयुक्त पूजा पिल्ले, सहायक अभियंता प्रिया खैरवार, उप अभियंता चंद्रकांत साहू, अमित कुमार एक्का, सुपरवाइजर यू वेंकट राव सहित अन्य अधिकारी कर्मचारी उपस्थित थे। ग्रैंड एशियन news के लिए संजय दुबे।